हेलो दोस्तों, नमस्कार। पहला कैसे हैं आप लोग? मैं तो बहुत अच्छी हूँ, आशा है कि आप भी अच्छे होंगे। तो आज का ब्लॉग शुरू कर रहे हैं। आज मैंने तुम्हारी चप्पलें धो दी हैं, ये धूल हो रही थी इसमें बहुत ज़्यादा, देखो कितनी साफ हो गई हैं,
चमक गई है तो।
हाँ, अरे इसका नाम है योगा पादुका, ये ऐसी वैसी पादुका नहीं है। <laughs> ये देखिए इसमें इतने मोटे मोटे बटन जैसे एक्यूप्रेशर के पॉइंट बने हुए हैं। तो ये है योगा पादुका और ये हमारे साहब जी ने मंगाई थी ऑनलाइन, जो कि उनको बहुत ज़्यादा महंगी पड़ी थी। और जब मैं गुड़गांव गई थी, पता है वहाँ कितने की मिल रही थी ये? साढ़े तीन सौ रुपये की मिल रही थी और तुमने सात सौ रुपये की मंगाई है ना।
और सात सौ।
लेकिन ये है उसके लिए, एक्यूप्रेशर के लिए है। तो अगर इसको पहनो तो इसमें इतने मोटे मोटे से यह है तो चला ही नहीं जाता है मुझसे तो। तो यार यह योगा पादुका है, वास्तव में इसको तो कोई योगी ही पहन सकता, हमारे बस की बात नहीं है योगा पादुका पहन। योगी से मुझे याद आया कि हमारी केदारनाथ यात्रा शुरू हो चुकी है। तो सबसे पहले सब लोगों को हर हर महादेव। और मैं ये कहना चाह रही हूँ कि मुझे तो बहुत ही बुरा लग रहा है वहाँ लोगों को देखकर, मुझे क्या सभी को बुरा लग रहा है कि माइनस सेवनटीन डिग्री टेम्परेचर हो रहा है और लोगों को बाहर रात गुजारनी पड़ रही है मंदिर परिसर में। तो वो इसलिए हो रहा है कि एक तो इतनी ज़्यादा भीड़ चली गई, दूसरा वहाँ व्यापारियों ने जो था वो हड़ताल कर दी वहाँ पर। तो अब मैं बैठ जाती हूँ और बैठ के बात करती हूँ आप लोगों से। तो यात्रियों ने हड़ताल कर दी, जिसकी वजह से लोगों को ना खाना मिला ना होटल मिला, तो बहुत ज़्यादा भीड़ थी वहाँ। तो मैं उनसे ये कहना चाह रही हूँ लोगों से कि अभी इतनी जल्दी जाने की मत सोचो आप लोग, पहले देख लो वहाँ क्या व्यवस्था हो रही है, कैसा हो रहा है मौसम, आप लोगों के जाने लायक हो भी रहा है नहीं हो रहा है। आप लोग प्लेन्स के हो, जो लोकल हैं वो तो सही है, चलो उनका घर भी नज़दीक है और उनके इष्ट मित्र वहाँ रहते हैं तो उनको जगह मिल जाती है रहने के लिए। लेकिन जो लोग दूर दूर से आ रहे हैं वो बड़ी सोच समझ के आए, वो देख लें पहले कि वहाँ का मौसम कैसा है, वहाँ कैसी व्यवस्था हो रही है, थोड़ा आराम से रुक के चले जाएं। महादेव के दर्शन करने की अभिलाषा तो हर एक के मन में होती है, तो ये नहीं है कि आप दर्शन जरूर करिए, लेकिन पहले देख लीजिए वहाँ का कैसा वातावरण है। आपके वहाँ 45 डिग्री टेम्परेचर हो रहा और आपको माइनस सेवनटीन डिग्री टेम्परेचर में रात गुजारनी पड़ रही बाहर से, तो कुछ भी हो सकता है, आप बीमार पड़ सकते हैं, अस्वस्थ हो सकते हैं। तो इसलिए सोच समझ कर जाएं। और वहाँ और दूसरा, जब आप केदारनाथ यात्रा में जा रहे हैं तो आप लोग जो गर्म जगह के हैं उनको पता नहीं होता है कि कितना ठंड होती है पहाड़ों में, गर्मियों में भी ठंड होती है। वो लोग सोचते हैं कि प्लीजेंट मौसम होता है पहाड़ों का तो चलो सैर सपाटा कर लिया जाए, लेकिन यहाँ मौसम पल पल बदलता है और केदारनाथ में तो मई में भी बर्फ़ पड़ती है। तो आप अपने साथ जैकेट, ग्लव्स, टोपी, शूज़ और एक रेनकोट तो ज़रूर लेके आइए। मैं कई ब्लॉग देख रही थी तो उसमें ओले पड़ रहे थे लोगों के सरों पे, बर्फ़ गिर रही थी तो लोग परेशान हो रहे थे। तो इसलिए आप ये सारी तैयारी करके जाइए भोलेनाथ के दर्शन के लिए। और गढ़वाल वालों से भी गुजारिश है कि वो ऐसे हड़ताल ना करें, इतनी दूर दूर से यात्री आ रहे भोलेनाथ को के दर्शन करने। तो यार अतिथि तो देवता के समान होते हैं, तो अगर आप उनके लिए रहने खाने की व्यवस्था कर देंगे तो आपसे तो प्रभु वैसे ही प्रसन्न हो जाएंगे, है ना। आपको तो कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है, तो सहयोग करिए उनका। और इतनी ज़्यादा भीड़ हो रही है तो सरकार को भी भीड़ कंट्रोल करनी चाहिए, इतने ज़्यादा लोगों को नहीं जाने देना चाहिए, क्योंकि इतने ज़्यादा लोगों के जाने से दबाव पड़ता है पहाड़ों में। तभी तो पहाड़ बिखर के टूट रहे हैं, क्योंकि उन पे प्रेशर ज़्यादा आ रहा है ना, गाड़ियाँ भी ज़्यादा चल रही हैं, सब कुछ ज़्यादा हो रहा है, इंसान भी ज़्यादा। और आज के न्यूज़पेपर में आया है कि गंगोत्री यमुनोत्री में तो मतलब लोगों का ही जाम लगा है, गाड़ियों का तो छोड़ो आप, जो पैदल मार्ग हैं वो भी जाम से भरे हुए हैं, इतना जाम लग रहा है। तो ये सब व्यवस्था सरकार को अच्छे से देखनी चाहिए। एक बार हमारे वहाँ आपदा आ चुकी है केदारनाथ में, इतना बुरा हाल हुआ है, इससे तो हमको सबक लेना ही चाहिए था, लेकिन फिर भी हम अनदेखी कर रहे हैं, हम लोग भी, जनता भी अनदेखी कर रही है और सरकार भी अनदेखी कर रही है। तो इतनी जल्दी मत मचाओ जाने की। अभी छः महीने तक कपाट खुले रहेंगे केदारनाथ धाम के, तो आप आराम से यात्रा कीजिए। शुरू शुरू में भीड़ भाड़ हो जाती है क्योंकि सोशल मीडिया वाले भी बहुत ज़्यादा पहुँचे हैं वहाँ। अब सोशल मीडिया वालों का तो काम ही है कि उन्होंने वहाँ पहुँचना है और दिखाना है कि पहले दिन कपाट खुल रहे हैं, तो सारी जानकारी देनी है लोगों को, तो वो लोग अपने आप जाते हैं। तो आप उनकी बराबरी मत करो, आप घर में रहो और आराम से आप देखो, बुकिंग कराओ, मौसम का हाल जानो। और और केदारनाथ से जो नदी निकल रही थी उसमें इतनी बोतलें, इतने प्लास्टिक घूम रहे थे कि पूछो नहीं। हमने तो जहाँ से वो नदियाँ निकल रही हैं वहीं जाकर वो नदियों को इतना गंदा कर दिया, तो आगे चलकर तो वो नदियाँ कितनी विषाक्त हो जाएंगी, ये सोचिए आप। उसी पानी को हम पीते हैं, वो करते हैं। कम से कम ऐसा मत करो, जो भी आप प्लास्टिक का कूड़ा यूज़ कर रहे हो, डस्टबिन लगाए गए हैं आपके लिए, वो डस्टबिनों में डालो, है ना। और क्या कहते हैं, दुकानदार हैं जो उन्होंने दुकानें खोली हुई हैं नीचे नीचे का, और सारा कूड़ा नदी में बहा रहे हैं, तो ये तो बहुत गलत बात है। प्रशासन को भी इस बात पे ध्यान देना चाहिए और ऐसे लोगों पे तो जुर्माना करना ही करना चाहिए। तो चलिए केदारनाथ की यात्रा कीजिए, सब लोग कीजिए, महादेव आप सबको अपने दर पे बुलाएं, लेकिन अपने सुरक्षा के साथ जाएं वहाँ। तो गाइज़ मेरे मन में तो इतने विचार आ गए थे वहाँ देख के, तो अब आप लोगों को मेरी बातें अच्छी लगे ना लगे, <laughs> लेकिन मेरे मन में जो था मैंने कह दिया। अब मैं ये चप्पलों को सुखा देती हूँ और दिन का टाइम हो रहा है तो लंच बनाना है अभी मुझे आज। तो मैं आज बना रही हूँ चने की चड़ंची। तो चलिए बनाते हैं चने की चड़ंची, थोड़ी देर में मिलते हैं आपसे ब्लॉग में।
क्या ले आए मैडम?
सब्ज़ी ले आए और क्या ले आए? देखो सब्ज़ी लाए हैं, तुम्हारे लिए तरबूज लेके आए हैं। तो गाइस शाम के छः बज रहे हैं और हम चले गए थे अपनी खेती बाड़ी करने। खेत में हमारे छोटे छोटे भिंडी के पेड़ उग गए हैं छोटी छोटी मूली उग गई है। तो अब मैं कल को दिखाऊँगी, बाहर कैमरा चलाती, आपका ब्लॉग बनाती, लेकिन बच्चे इतना शोर मचा रहे हैं कि कुछ सुनाई नहीं दे रहा है। <laughs> तो इसलिए मैंने सोचा कि अंदर ही दिखाती हूँ आपको। देखो क्या क्या सब्ज़ी लेके आई हूँ मैं, तरबूज लेके आई हूँ। ये देखो जी तरबूज, अभी हम काटेंगे इसको, खाएंगे। और ये मैं सब्ज़ी लेके आई हूँ कटहल, और कटहल को मैं कटवा के लाई हूँ ये पीछे का हिस्सा, क्योंकि मुझसे कटता नहीं है। प्याज लाई हूँ, टमाटर लाई हूँ, और ये सब्ज़ी तो मेरी कल को बना ली हूँ, चौलाई की सब्ज़ी। तो अब हमारा शाम को चाय पीने का टाइम हो रहा है। चाय पीते हुए या तरबूज खाते हुए बताओ? हम्म?
पहले थोड़ा तरबूज खाते हैं, अभी हिमांशी आएगी चाय बना देगी।
हाँ तो तरबूज खाते हैं कह रहे साहब जी, तो तरबूज काटते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाती हूँ। कल मैंने जो ऑर्गेनाइज़र मंगाया था तो वो, वो फिट करने में बहुत टाइम लगा मुझे और मैं थक गई थी, फिर सो गई थी। तो मैं आज आपको वो ऑर्गेनाइज़र दिखाती हूँ, बाथरूम में लगा रखा है मैंने। तो गाइस ये देखिए, ये मंगाया था मैंने, बहुत ही अच्छा है ये, बहुत ही बढ़िया लगा मुझे तो, कितना अच्छा हो रहा है। मेरा इतना ज़्यादा सामान था जो कि ये छोटे-छोटे कॉर्नरों में नहीं आ पा रहा था और हम भूल भी गए थे यहाँ वो बनवाने, रैक्स बनवाने, तो ये इतना अच्छा हो रहा है। ये वैसे था फ्रंट लोडेड मशीन के, वॉशिंग मशीन के ऊपर वाला रैक था, लेकिन हमने इसको रखा है ऐसे, हमारे पास पीछे जगह बची थी तो हमने यहीं एडजस्ट कर दिया। तो अब मुझे ऊपर से मशीन, दूसरी मशीन लाने की ज़रूरत नहीं है। ये है टॉप लोडेड, तो ये भी चल जा रहा है काम मेरा। और ये देखिए सबसे ऊपर मैंने रख दिया है ये सामान, और बीच में छोटी बॉटल्स के लिए है और नीचे बड़ी बॉटल्स के लिए है। और ये एक रैक हमने जुगाड़ करके बनाया है, इसमें हमने सोप वगैरह रख दिया है, जो भी है, जो नहाने का सोप, कपड़े धोने का, और हाँ ब्रश वगैरह रख दिए हैं ये नीचे।
वो दिख नहीं रहा सो।
तो ये बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइज़र है, मुझे तो बहुत ही पसंद आया। और इसमें ऐसे क्लिप्स भी लगी हुई हैं, और ये क्लिप्स भी आप कहीं पे लगा सकते हो, ऐसे इसमें लगेंगी तो आप कुछ हैंग भी कर सकते हो। तो देखिए मैंने तो कितने अच्छे से ये अरेंज हो गया मेरा सारा सामान, तो मेरा सारा हेडेक ख़त्म हो गया। और ये हमारा वॉशरूम है नया। <laughs> आज मैं आपको अपना नया वॉशरूम भी दिखा देती हूँ। ये हमने बड़ी सी टाइल्स लगवाई हैं इसमें, ये देखिए। तो ये लगाने में बहुत दिक्कत हो रही थी मिस्त्रियों को, बड़ी टाइल्स लगाने में लग तो जल्दी जा रही थी, लेकिन लगाने में बहुत दिक्कत हो रही थी क्योंकि भारी हो रही थी। तो ग्रे और ब्लू का कॉम्बिनेशन रखा है हमने। और यहाँ पे एक वॉशिंग मशीन आ गई हमारी। और यहाँ से हमने जो है ना, पिछली बार तो सीमेंट का पिलर बनाया था हमने यहाँ पे, तो पाइप लीक हो गए तो पता भी नहीं चल रहा था, तो लीकेज हो रहा था। इस बार हमने ये लगाया है इसमें, ये क्या चीज़ लगाई हमने, फाइबर का, तो इस बार हमने इसको फाइबर से कवर कर दिया तो ये भी बहुत अच्छा लग रहा है। बाज़ार में हम रहते हैं तो छोटी छोटी जगह होती है बाज़ार में तो इतना ही है हमारे पास। ये देखिए, और ये कॉर्नर में मैंने एक प्लांट सजा दिया है और यहाँ पे वॉश बेसिन लगा है हमारा और ये शीशा लगा हुआ है। तो हाल फ़िलहाल हम वॉशरूम सही से एडजस्ट हो गया तो सामान मेरा सबसे बढ़िया से एडजस्ट हो गया। तो मैं तो इसको नंबर देने वाली हूँ टेन में से टेन। तो इतना बढ़िया रैक मुझे मिल गया। और अगर मैं बनवाती भी तो मेरे दो तीन ही स्लैब बनते और मिस्त्री आता, ड्रिल करता, कितना नखरा दिखाता, है ना? बनाने में इतना नखरा दिखाया उन्होंने। तो चलिए, मेरा तो ये काम हो गया। चलिए आप खाते हैं हम तरबूज। और अभी अभी मेरी बहन एक खुशखबरी लेके आई है। इसकी बेटी का ट्वेल्थ का एग्ज़ाम था जो कि पास हो गई है बहुत अच्छे नंबरों से, लेकिन ये कंजूस खाली हाथ आई है।
मिठाई लेके नहीं आई है।
ये मिठाई लेके नहीं आई है। और हमारे साहब जी को लग गई है भूख, देखो चने खा रहे हैं, है ना? हंसिका हमारे लिए चाय बना रही ना हंसिका? हाँ। तो बधाई तो दे दो साली जी को।
बधाई दे दी मैंने।
धन्यवाद धन्यवाद।
हाँ।
दे दी
बधाई बधाई।
चलो खुशी को बहुत बहुत बधाई पास होने की।
बधाई आपने।
अब खुशी जाएगी दूसरे शहर में पढ़ने के लिए, हायर एजुकेशन के लिए। ये मेरे मामा की बेटी है, मेरी बहन है, हाय बोल रही है, इसका नाम गीता है।
ये कुछ नहीं पीता है।
ये चाय नहीं पीता है। इसका नाम गीता है, ये चाय नहीं पीता है। ये पानी पीता है। चलो गीता को और खुशी को बहुत बहुत बधाई हमारी तरफ़ से।
धन्यवाद धन्यवाद।
हाँ,
बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।
पूरे साल भर की मेहनत होती है ना बच्चों की, अगर बच्चे सफल हो गए तो बहुत अच्छा लगता है ना, माँ बापों की भी ज़्यादा मेहनत होती है।
खुशी की हमको याद ही नहीं थी यार। तू खाएगी ना आधा?
ये देखिए ये देखिए गाइस, यहाँ पे तरबूज कट चुका है, सुगा है।
आधा खा चुकी है।
ये देखिए गाइस, तरबूज कट चुका है और यहाँ पे भसड़ मच चुकी है तरबूज खाने की। आधा तरबूज हमारे साहब जी उड़ा चुके हैं बिजली की रफ्तार से और आधा हंसिका लेके बैठ चुकी है ये। और मुझे कोई पूछ भी नहीं रहा है खाने को, चाकू से ही खाया जा रहा है। और वहाँ तो देखो ये चाकू से ही मुंह में डाला जा रहा है तरबूज।
अब अपना आधा पहले ही खा चुकी है।
कहाँ से खाया मैंने, देख लो गाइस, आधा वहाँ है आधा वहाँ है, तो मैं कहाँ से खाऊंगी। मैं लेके आने वाली हूँ बस, सामान सारने वाली।
मजा आ गया।
तो इनको तो बहुत मज़ा आ रहा है। चलो मैं अगर ब्लॉग बनाने में रही तो मेरे को तो बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, इसलिए मैं फटाफट खा।